नमस्कार, आप देख रहे हैं एमपी न्यूज और मैं हूं आपके साथ साक्षी जैन। एमपी न्यूज के इस खास प्रोग्राम न्यूज रूम में आप सभी का स्वागत है, जिसमें आज हम बात करेंगे मध्य प्रदेश की तमाम बड़ी खबरों की। चलिए शुरुआत करते हैं। तो भारतीय जनता पार्टी जो है वो मध्य प्रदेश में मिशन 29 में जुट चुकी है। जो यहाँ आपको बता दें कि एमपी में सात शहरों में बीजेपी का लोकसभा वॉर रूम बनेगा। वो सात शहर जो होने वाले हैं वो होंगे भोपाल, इंदौर, उज्जैन, gwalior, जबलपुर, रीवा। इन सात शहरों में वॉर रूम बनेगा बीजेपी का, जहां पर social media, IT, media centre सहित चुनावी रणनीति जो है वो संचालित होने वाली है। जी हाँ, यहाँ से चुनावी रणनीति संचालित की जाएगी। इस वॉर रूम में बीजेपी मीडिया विभाग के राष्ट्रीय पदाधिकारी जो हैं वो तैनात रहेंगे। बीजेपी राम मंदिर लोकार्पण के अगले दिन से लोकसभा में उतरेगी। जी हाँ, 22 जनवरी को राम मंदिर का लोकार्पण होना है, उसके बाद से ही बीजेपी जो है वो अगले दिन से लोकसभाओं में उतर जाएगी। बताया जा रहा है कि 27 जनवरी से लोकसभा वार बैठकें शुरू कर सकती है बीजेपी। जी हाँ, 27 जनवरी से बीजेपी अपनी बैठकें लोकसभा वार शुरू कर सकती है। सभी 29 लोकसभा स्तर पर बैठकें होंगी। बीजेपी की सभी 29 लोकसभा सीटों पर जो है वो बैठकें होने वाली हैं। राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा के अगले दिन से ही वो बैठकें शुरू हो जाएंगी। आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि मध्य प्रदेश में ठंड का सितम लगातार जारी है। मौसम विभाग की माने तो आज बुधवार को रीवा संभाग के जिलों में और पन्ना जिले में घना कोहरा छाया रह सकता है। विजिबिलिटी की बात की जाए तो वह घटकर 50 से 500 मीटर तक जो है वो रह सकती है। कई स्थानों में अति घना कोहरा छाए रहने की चेतावनी जो है वो मौसम विभाग ने दी है। आपको बता दें, मौसम विभाग के अनुसार कड़ाके की ठंड पड़ रही है। उत्तर भारत से आ रही बर्फीली हवाओं के कारण जो है वो कड़ाके की ठंड पड़ रही है। मौसम विभाग के अनुसार आपको बता दें कि बुधवार को चंबल संभाग के जिलों के अलावा शिवपुरी, gwalior, दतिया, छतरपुर, टीकमगढ़ और निवारी जिलों में कुछ स्थानों पर अति घना कोहरा जो है वो छाया रह सकता है। आने वाले दिनों में भी मौसम कुछ इसी तरह बना रह सकता है। जो यहाँ आपको बता दें कि आने वाले दिनों में मौसम कुछ इसी तरह बना रहेगा, ऐसा मौसम विभाग का अनुमान है। आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि अयोध्या के बाद मध्य प्रदेश के चित्रकूट में सबसे बड़ा धार्मिक स्थल जो है वो बनाया जाएगा। चित्रकूट श्री राम का दूसरा सबसे बड़ा धार्मिक स्थल जो है वो बनेगा। राम वन गमन पथ निर्माण का खाका तैयार किया गया है। 1450 किलोमीटर मार्ग विकसित किया जाएगा। राम वन गमन पथ मार्ग के 23 प्रमुख धार्मिक स्थल जो हैं वो जागृत होने वाले हैं। मंगलवार को सतना जिले के चित्रकूट में श्री रामचंद्र पथ गमन न्यास की पहली बैठक हुई। इसकी अध्यक्षता मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने की है। इस मीटिंग में राम वन गमन पथ का रोड मैप जो है वो तैयार किया गया है। सीएम मोहन ने कहा कि चित्रकूट का विकास अयोध्या की तरह ही होगा। श्री राम भगवान पथ गमन मार्ग के सभी स्थलों का विकास जो है वो किया जाएगा। विकास की कार्य योजना को चरणबद्ध तरीके से लागू किया जाएगा। रामवन गमन पथ मार्ग के सभी प्रमुख स्थलों का विकास किया जाएगा। इसके लिए पूरी कार्य योजना बनाकर उसे चरणबद्ध तरीके से लागू किया जाएगा, ऐसा मुख्यमंत्री मोहन यादव ने खाका तैयार किया है। आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि अयोध्या में राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा को लेकर लगातार उत्सव जो है राम राममय बना हुआ है और उत्सव मनाए जा रहे हैं। रामलला के प्राण प्रतिष्ठा के अनुष्ठान का आज बुधवार को दूसरा दिन है। आज रामलला की मूर्ति को जन्मभूमि परिसर में भ्रमण कराया जाएगा। 22 जनवरी को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी प्राण प्रतिष्ठा में शामिल होकर मंदिर का उद्घाटन करने वाले हैं। इधर राम मंदिर को लेकर सियासत भी और तेज होती चली जा रही है। मंदिर वहीं बनाएँगे नारे पर पूर्व मुख्यमंत्री दिग्विजय सिंह ने सवाल उठा दिया है। जी हाँ, आपको बता दें कि दिग्विजय सिंह ने ट्वीट कर लिखा है कि मंदिर के लिए तो कांग्रेस ने जमीन भी तय कर दी थी। पोस्टर में जब नारा दिया गया था रामलला आएँगे मंदिर वही बनाएँगे, अब न्यायालय के आदेश पर उस भूमि पर मंदिर क्यों नहीं बनाया जा रहा है। उन्होंने यह भी सफाई दी है कि कांग्रेस ने कभी भी अयोध्या जी राम मंदिर निर्माण का विरोध नहीं किया। बीजेपी को मामले को सिर्फ हिंदू मुसलमान करना था, ये कहना है पूर्व मुख्यमंत्री दिग्विजय सिंह का। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि मध्य प्रदेश की मोहन सरकार जो है उन्होंने एक बड़ा फैसला लिया है। तीर्थयात्रियों को फ्री में हवाई जहाज से अयोध्या की यात्रा कराई जाएगी। जी हाँ, आपको बता दें संस्कृति और धर्मस्व राज्य मंत्री धर्मेंद्र लोधी ने बताया कि श्री राम मंदिर के लोकार्पण के बाद यात्राएँ जो है वो शुरू की जाने वाली हैं। उन्होंने बताया कि मध्य प्रदेश की सरकार की महत्वाकांक्षी तीर्थ दर्शन योजना का उद्देश्य श्रद्धालुओं को देश के धार्मिक स्थलों की यात्रा और दर्शन करवाना है। अब उन्हें और अधिक सुविधा देते हुए इस योजना में वृद्धजनों को हवाई यात्रा के जरिए अयोध्या के रामलला के दर्शन कराए जाएँगे। आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि मध्य प्रदेश में आगामी लोकसभा चुनाव को लेकर बीजेपी महिला मोर्चा ने एक बड़ी बैठक आयोजित की। इस दौरान पूरा बीजेपी कार्यालय है वो राममय नजर आया। बीजेपी में ऐसा पहली बार हुआ है कि आधे घंटे तक रामधुन सुनने के बाद बैठक है वो शुरू की गई। दरअसल आज बुधवार को राजधानी भोपाल में बीजेपी कार्यालय में महिला मोर्चा ने एक बैठक आयोजित की थी। इस दौरान पहली बार ऐसा देखने को मिला कि सभी पदाधिकारी ने आधा घंटा तक रामधुन सुनी, उसके बाद बैठक जो है वो शुरू की गई। इस दौरान सीताराम जयराम जयराम की धुन सुनी गई, फिर बैठक है वो शुरू हुई। तो यह थी मध्य प्रदेश की आज की तमाम बड़ी खबरें। आगे की और अपडेट्स के लिए आप बने रहिए MP NEWS के साथ। नमस्कार।
एमपी की नब्ज, एमपी का हाल, मध्य प्रदेश की हर खबर MP News TV के साथ। लगातार खबरों के लिए सब्सक्राइब करें हमारा YouTube channel MP news TV. Latest updates के लिए बेल आइकन दबाना जरा भी ना भूलें।